तीसरे नंबर पे आती है, 43 या 44 के आसपास उनकी सीट है। तो ऐसे में लगातार सवाल यही उठ रहे हैं कि आखिर chirag paswan ने ऐसा क्या कर दिया और साथ में जो जेडीयू है क्या उसकी जो पॉलिटिकल ज़मीन है क्या इतनी मजबूत है कि बीजेपी उनको 16 सीटें देने को एक तरीके से बेबस हुई। अगर दो चार सीटें उनसे काट कर अगर दूसरे जो बाकी दल थे यानी मुकेश सहनी हो गए और जो pashupati paras हो गए उनको दी जाती तो शायद बीजेपी का जो कुनबा है ये बना रहता। लेकिन जिस तरह से बीजेपी ने दोनों दलों को एक तरीके से इग्नोर किया है ये अपने आप में बहुत ही अहम हो जाता है कि अगर ये नो ये दोनों दल अगर आरजेडी और जो कांग्रेस का गठबंधन उसमें शामिल हो जाते हैं तो आप ये मानकर चलिए कि यहाँ पर जो बीजेपी के लिए मुश्किलें
को नाराज ना करने की वजह ये भी देखी जा सकती है कि लोक जनशक्ति पार्टी की बात करें तो पुरानी पार्टी है, यहाँ पर दो धड़ों की बात करें तो 2021 के दौरान ये बढ़ती हुई नजर आती है। तो chirag paswan मजा होगा। आरजेडी यहाँ पर कोशिशों में लगा हुआ है कि कुछ सीटें अगर छोड़ दी जाती हैं इंडिया अलायंस की तरफ से बिहार में, तो ये उन लोगों को साधने के लिए बहुत सही होगा जो एनडीए से कहीं ना कहीं नाराज।
जिस तरीके से ये बिहार में खेला होता हुआ नजर आ रहा है, जाहिर तौर पर नीतीश की सरकार गिरने में कोई दो राय नहीं है। अगर नीतीश मांझी और मांझी और chirag paswan के जो चाचा है पशुपति, अगर वो जाहिर तौर पर तेजस्वी के खेमे में जाते हैं तो कहीं ना कहीं नीतीश की जो कुर्सी है वो खत्म।
नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ pragya singh। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में। बिहार में आज का दिन क्या एक बार फिर से बड़ा तख्ता पलट करने वाला है, क्योंकि जिस तरह से देखने के लिए मिल रहा है कि जहां एक ओर बिहार में एनडीए ने सीट शेयरिंग पर अपना वो बड़ा ऐलान कर दिया जिसके लिए NitishKumar, जेपी नड्डा, अमित शाह, यहां तक कि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक को चिंतन मंथन करना पड़ा कि आखिरकार बिहार की 40 सीटें कैसे कैसे और किसे दी जाए। आखिरकार बात फाइनल होती हुई भी नजर आई और जेडीयू को यहां पर 16 सीटें मिलती हुई नजर आई तो बीजेपी ने अपने पास 17 सीटें रखी। बाकी सीटों को लेकर जो सहयोगी दल हैं उनकी मांगे भी सामने आ रही थी और आखिरकार chirag paswan को 5 सीटें दी गई, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी को एक-एक सीट। ऐसे में 5 सांसद अपने साथ रखने वाले पशुपति नाथ पारस को आखिरकार क्यों एक भी सीट नहीं दी गई, ये सवाल लगातार बनता हुआ नजर आ रहा है। और अभी अब वही पशुपति कहीं ना कहीं एनडीए के खिलाफ जाते हुए नजर आ रहे हैं। न्यूज रूम में मौजूद अपने सहयोगियों से समझेंगे कि क्या अब वाकई में पशुपति यहां पर एनडीए की सरकार गिराते हुए नजर आएंगे। यहां पर मेरे साथ अमन जी हैं। अमन जी, जिस तरीके से बिहार में देखने के लिए मिल रहा है कि जब से नीतीश ने पाला बदला है उनके सहयोगी दल ही उनकी कुर्सी को गिराने में लगे हुए हैं, चाहे जीतन राम मांझी हो, उपेंद्र कुशवाहा हो, chirag paswan हो, और अब यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है पशुपति।
जी।
पाँच सांसद हैं, एक भी सीट नहीं मिलती। वहीं दूसरी ओर एक सांसद chirag paswan है और उन्हें पाँच सीटें दे दी जाती हैं। तो देखिए, इस बात को तो नकारा ही नहीं जा सकता कि पशुपति की नाराजगी गलत है, लेकिन सवाल यह है कि आखिरकार उन्हें क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है।
देखिए, ज़ाहिर-सी बात है क्योंकि जब हम बिहार को देखते हैं तो ज़ नज़र आता है कि बिहार में भले ही बीजेपी बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन उनके जो सहयोगी दल हैं वो क्या उनके साथ लोकसभा चुनाव में चल पाएँगे, इसको लेकर लगातार चर्चा थी। और अब जबकि ये साफ हो गया है कि अ, लगभग जो बिहार की ज कह सकते हैं सीटों का जो समीकरण है वो अ, फाइनलाइज हो गया। और यहाँ पर chirag paswan के खाते की अगर बात करें तो यहाँ पर उनको वैशाली, हाजीपुर, समस्तीपुर, खगड़िया और जमुई की सीट मिलती है। यानी कि आप देखें कि अ, जो हाजीपुर की सीट जिसको लेकर सबसे ज़्यादा कह सकते हैं कि अ, जो chirag paswan और उनके चाचा के बीच में जो कह सकते हैं मतभेद थे, उसमें आखिरकार chirag paswan की जीत होती है। और उससे बड़ी बात कि pashupati paras को एकदम से दरकिनार कर दिया जाता है कि चलिए अगर आप हाजीपुर सीट नहीं दे रहे थे लेकिन कम से कम एक दो सीट तो उनको देना चाहिए था। लेकिन उनको हैरानी की बात यह है कि पाँच सीटें होने के बावजूद भी एक भी सीट उनके खाते में नहीं जाती है। बीजेपी सत्रह पे चुनाव लड़ने का, का ऐलान करती है और जेडीयू को सोलह सीटें देती है। यहाँ से आप समझ सकते हैं कि जो जेडीयू बीजेपी से भागकर आरजेडी के साथ में सरकार बनाती है, फिर वापस बीजेपी के पास आती है, तो उनका इस तरह से अभिनंदन किया जाता है कि सोलह सीटें उनको दी जाती हैं। जबकि अगर, अ, हम विधानसभा की बात करें तो तीसरे नंबर पे आती है, तैंतालीस या चौवालीस के आसपास उनकी सीट है। तो ऐसे में, अ, लगातार सवाल यही उठ रहे हैं कि आखिर chirag paswan ने ऐसा क्या कर दिया और साथ में जो जेडीयू है क्या उसकी जो पॉलिटिकल ज़मीन है क्या इतनी मजबूत है कि बीजेपी उनको सोलह सीटें देने को एक तरीके से बेबस हुई। अगर दो चार सीटें उनसे काट कर अगर दूसरे जो बाकी दल थे यानी मुकेश सहनी हो गए और जो pashupati paras हो गए उनको दी जाती तो शायद बीजेपी का जो कुनबा है ये बना रहता। लेकिन जिस तरह से बीजेपी ने, अ, दोनों दलों को एक तरीके से इग्नोर किया है, ये अपने आप में बहुत ही अहम हो जाता है कि अगर ये नो, ये दोनों दल अगर आरजेडी और, अ, जो कांग्रेस का गठबंधन उसमें शामिल हो जाते हैं तो आप ये मानकर चलिए कि यहाँ पर, अ, जो बीजेपी के लिए मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि सर्वे बता रहे थे अब तक कि लगभग सात से आठ, आठ जो सीटें हैं वो आरजेडी के पास यानी कि जो गठबंधन उनके पास जाने वाली हैं। अब ऐसे में अगर ये दो दल भी उस तरफ चले जाते हैं तो यहाँ पर जो सीटों का आंकड़ा है, अ, कह सकते हैं कि इंडिया गठबंधन का वो यहाँ से बढ़ सकता है।
वाकई में देखिए, और अब सवाल ये भी है कि सीट ना मिलने से नाराज पशुपति यहाँ पर सीधे-सीधे ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उनके पास और भी विकल्प हैं। मंत्रिमंडल से उनके इस्तीफे की खबरें लगातार तूल पकड़ती हुई नजर आ रही हैं। सवाल ये है कि लोकसभा चुनाव इतने नजदीक हैं, ऐसे में अगर पशुपति जाते हैं तो उनके साथ वो पाँच सांसद भी चले जाएँगे, तो क्या वाकई में पाँच सांसदों को गंवाना यहाँ पर मंजूर है और chirag paswan को अपने पास रखना मंजूर है? और chirag paswan को आखिरकार इतनी तवज्जो क्यों दी जा रही बिहार में? मेरे साथ नाजमीन है, और नाजमीन से सवाल रहेगा कि आखिरकार नाजमीन वजह क्या है? chirag paswan इकलौते सांसद हैं अपनी पार्टी के और ऐसे में पाँच सांसदों को गंवाने के लिए एनडीए तैयार है, लेकिन चिराग को नाराज नहीं करना चाहती, आखिरकार वजह क्या है?
देखिए, चिराग को नाराज ना करने की वजह ये भी देखी जा सकती है कि लोक जनशक्ति पार्टी की बात करें तो पुरानी पार्टी है, यहाँ पर दो धड़ों की बात करें तो 2021 के दौरान ये बढ़ती हुई नजर आती है। तो chirag paswan मजबूती के साथ एनडीए का एक हिस्सा।
लेकिन नाजमीन, पुरानी पार्टी तो कांग्रेस भी है, लेकिन अगर आप बिहार में देखेंगी तो कांग्रेस को कितनी कम सीटें यहाँ पर जो है वो कहीं ना कहीं आरजेडी देती हुई नजर आ रही है। तो फिर यहाँ पर आंकड़ा तो कहीं ना कहीं ज्यादा मायने रखता है ना कि सांसद और विधायक किसके पास है। यही वजह है कि आज नीतीश मुख्यमंत्री हैं, तो फिर भी आखिरकार chirag paswan को इतनी तवज्जो क्यों दी जा रही है, या फिर यहाँ पर जानबूझकर भटकाने की कोशिश जो है वो की जा रही है जनता को?
अ, पहली बात तो यहाँ पर अगर कांग्रेस और आरजेडी की बात करें तो ये एक महागठबंधन का हिस्सा है, इंडिया अलायंस का हिस्सा है, तो ये पूरी कोशिश करेंगे कि बिहार में मजबूती के साथ रहें। अगर यहाँ पर कांग्रेस पार्टी कम सीटें ले रही है, 10 सीटें ले रही है या 12 सीटें भी ले रही है, तो ये आपसी सहमति से हुआ होगा। आरजेडी यहाँ पर कोशिशों में लगा हुआ है कि कुछ सीटें अगर छोड़ दी जाती हैं इंडिया अलायंस की तरफ से बिहार में, तो ये उन लोगों को साधने के लिए बहुत सही होगा जो एनडीए से कहीं ना कहीं नाराज चल रहे हैं। जैसे वीआईपी अध्यक्ष की बात करें, मुकेश सहनी की बात करें, एक सीट एनडीए नहीं देता, एक भी नहीं देता सीट यहाँ पर। आप पशुपति पारस की बात कर लीजिए, उन्हें भी एक सीट भी नहीं दी जाती है। तो ये साफ तौर पर नजर आता है कि ये यहाँ पर बागी भी हो सकते हैं, अपनी नाराजगी के चलते किसी ना किसी दल के सहारे की तो जरूरत पड़ेगी। तो आरजेडी ने पहले से ही प्लान बना लिया है कि अगर पशुपति पारस को लेकर खबरें आ रही हैं कि कैबिनेट से इस्तीफा दे सकते हैं, मंत्री पद से इस्तीफा दे सकते हैं, तो उनके लिए दरवाजे खुले होने चाहिए। जैसे कि आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि हमारे दरवाजे तो खुले हुए हैं। तो साफ तौर पर नजर आता है कि आरजेडी कांग्रेस कहीं ना कहीं मीटिंग इनकी बीते दिन हुई थी, जैसे कि एनडीए की मीटिंग हुई थी जिसमें बिहार के मुख्यमंत्री NitishKumar दिल्ली पहुंच जाते हैं, तो आरजेडी और कांग्रेस की भी मीटिंग हुई थी। उसके बाद ही कहीं ना कहीं ये निकलकर सामने आया है कि कांग्रेस पार्टी बिहार में कम सीटों पर चुनाव लड़ेगी। तो ये पूरी रणनीति है, जैसे एनडीए की रणनीति है वैसे आरजेडी और कांग्रेस की रणनीति है।
वाकई में देखिए, और अब सवाल यही है कि जिस तरीके से कहा जा रहा है कि पशुपति नाराज हैं, मुकेश सहनी की भी खबरें बगावत की लगातार तूल पकड़ती हुई नजर आ रही हैं, और ऐसे में एक और सांसद हैं जिनका टिकट खतरे में पड़ता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि ललन सिंह। कहा जा रहा है कि ललन सिंह की जगह भी मुंगेर सीट से यहां पर अब सीधे सीधे नीलम देवी को उतारने का जो विचार है वो एनडीए कर रहा है। तो यहां पर अगर आंकड़ा देखा जाए तो लगभग सात से आठ सांसद हैं जो इस वक्त कहीं ना कहीं एनडीए के खिलाफ नजर आ रहे हैं। अगर ये सांसद बगावत कर देते हैं तो लोकसभा चुनाव से पहले क्या वाकई में एनडीए की हार यहां पर तय मानी जाए? माही है मेरे साथ और माही से सवाल रहेगा। माही, यहां पर पांच सांसद पशुपति के पास हैं, मुकेश सहनी को लेकर इस तरीके की बातें कही जा रही हैं, ललन सिंह की बगावत की भी खबरें तूल पकड़ रही हैं। अगर बगावत कर देते हैं ये सभी सांसद तो क्या लगता है नीतीश की सरकार गिर जाएगी लोकसभा चुनाव से पहले?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से ये बिहार में खेला होता हुआ नजर आ रहा है, जाहिर तौर पर नीतीश की सरकार गिरने में कोई दो राय नहीं है। अगर नीतीश मांझी और मांझी और chirag paswan के जो चाचा है पशुपति, अगर वो जाहिर तौर पर तेजस्वी के खेमे में जाते हैं तो कहीं ना कहीं नीतीश की जो कुर्सी है वो खतरे में पड़ सकती है, क्योंकि जिस तरीके से पूरा समीकरण बिहार का बदलता हुआ नजर आ रहा है, ऐसे में माना जा सकता है कि पशुपतिनाथ कोई बड़ा खेला करते हुए नजर आएंगे।
अच्छा, यहाँ पर क्या यही वजह है कि तेजस्वी ने कहीं ना कहीं कांग्रेस को यहाँ पर अगर बात करें 40 में से महज 10 से 12 सीटों पर बात फाइनल करती हुई नजर आ रही, क्योंकि उन्हें पता है कि आने वाले समय में अभी और भी कई नेता हैं जो इंडिया गठबंधन में शामिल होते हुए नजर आएंगे और उन्हीं के लिए सीटें बच, यहाँ पर बचाने की कोशिश की जा रही है। तो अगर वाकई में सांसद आते हैं तो ऐसे में इंडिया गठबंधन जो जीत का दावा लगातार कर रहा है, क्या लग रहा है सच साबित होता हुआ नजर आएगा?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से कहीं ना कहीं तेजस्वी घात लगाकर बैठे हैं कि वहां पशुपतिनाथ अगर उनकी टीम में आ जाते हैं, कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए बड़ा झटका होगा और वो अपने साथ कहीं ना कहीं सांसदों को भी जोड़ते हुए नजर आएंगे। तो ऐसे में उनको ज्यादा सीटों का लालच देकर अपने खेमे में बुलाने की कोशिश करें और जाहिर तौर पर उनके मंत्री पद का भी बड़ा लालच दिया जा सकता है, जिससे वो उनके खेमे में जाते हुए नजर आए।
वाकई में देखिए, और ये तमाम सवाल हैं जो इस वक्त बिहार की सियासत में लगातार, या यूं कहें बिहार की सियासत के इर्द गिर्द घूमते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में क्या वाकई में आज pashupati paras कैबिनेट से इस्तीफा देते हुए नजर आएंगे, जिसकी लगातार खबरें तूल पकड़ती हुई नजर आ रही है। ललन सिंह की नाराजगी भी बार बार सामने आ रही है और ऐसे में कहा जा रहा है कि आरजेडी ने खुला ऑफर दे दिया है मुकेश सहनी को। देखना काफी अहम रहेगा कि आखिरकार आज बिहार की सियासत अब कौन सा नया मोड़ लेती हुई नजर आएगी। फिलहाल के लिए मेरे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में इतना ही। बाकी की खबरों के लिए आप देखते रहिए Next9news।